हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अनिल मोहन जी का नॉवेल Sabse Bada Hamla, जो कि बंधक का अगला भाग है। इसके पहले मैंने जो Sabse Bada Hamla का पार्ट वन डाला था, उसमें मैंने शायद अनिल मोहन जी के हमला के बारे में जिक्र कर दिया था। एक्चुअली वो Sabse Bada Hamla है, नॉट हमला। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं Sabse Bada Hamla का अगला भाग। शाहिद गन थामे खाना खा रहे लोगों के बीच घूम रहा था। अदनान सब तरफ देखता नवाब के पास पहुंचा। नवाब छोटा बैग बंद करते कह उठा, नशा टूट रहा था, ऊपर कमांडो भी उतरे हैं, सोचा कोटा पूरा कर लूँ, क्या पता बाद में वक्त ना मिले। मेरे ख्याल में बंधकों के पास होते हुए वो हमले की हिम्मत नहीं करेंगे। तो फिर वो छत पर क्यों उतरे? आने वाले वक्त के लिए वो घेराबंदी कर रहे हैं, अदनान ने कठोर स्वर में कहा। हेलीकॉप्टर के दूर जाने की आवाज़ सुनाई देने लगी थी। तो क्या भारत सरकार बंधकों के बदले हमारे साथियों को वापस देने का इरादा नहीं रखती? हमारी बात तो हिंदुस्तान को माननी ही पड़ेगी नवाब। नवाब गन थामे उठ खड़ा हुआ। खान को ऊपर भेज दिया तूने? हाँ, वो छत की सीढ़ियों पर नज़र रखेगा, वहाँ से किसी को भीतर नहीं आने देगा। मधुकर पांडे, स्पेशल फोर्स का चीफ, आतंकवादी द्वारा हुए हमलों को संभालने का जिम्मा उसके सिर पर था। कल रात से वो पागलों की तरह इधर उधर भागा फिर रहा था। तीन जगह आतंकवादियों का हमला हुआ था और वहाँ उन्होंने लोगों को मारकर बचे लोगों को बंधक बना लिया था। इसमें से एक जगह विकासपुरी का सिनेमा हॉल था, दूसरी जगह राजौरी गार्डन का राजौरी पब्लिक स्कूल और तीसरी जगह थी साउथ एक्सटेंशन का रॉयल नाइट क्लब। तीनों ही जगह पर आतंकवादियों ने भारी खून खराबा किया था। विकासपुरी सिनेमा हॉल पर उसने एक ऑफिसर प्रमोद जेटली को देखरेख का जिम्मा दे रखा था। वहाँ जर्रे जर्रे पर हर तरफ कमांडोज फैले थे। राजौरी गार्डन पब्लिक स्कूल पर कमांडोज के साथ टोनी सिंह मौजूद था। खुद Madhukar Pandey royal night club को देख रहा था और मौका मिलने पर बाकी जगह का फेरा लगा आता था, वरना फ़ोन से वो प्रमोद जेटली और टोनी सिंह के संपर्क में तो था ही। शाम पाँच बजे मधुकर पांडे राजौरी पब्लिक स्कूल पहुंचा। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। कदम कदम पर पोजीशन लिए स्पेशल फोर्स के कमांडोज नजर आ रहे थे। पुलिस को वहां से दूर रखा गया था। स्कूल के परिसर से रात ही लाशों को ट्रकों में भरकर ले जाया जा चुका था। अभी तक स्कूल के फंक्शन के टेंट, स्टेज, कुर्सियां, डीजे और रंग बिरंगी हरी लाल झंडियां लगी दिख रही थी। कई जगह सूखा खून नजर आ रहा था। लोगों का सामान अभी भी यहाँ वहाँ बिखरा नजर आ रहा था। ये सब देखकर बीती रात बरसने वाली मौत का एहसास किया जा सकता था। इन सब बातों को विस्तार से जानने के लिए पढ़ें अनिल मोहन का पूर्व प्रकाशित उपन्यास बंधक, जो कि चैनल पर अपलोड है। मधुकर पांडे के वहाँ पहुँचते ही ऑफिसर टोनी सिंह पास आ पहुँचा। सर, यहाँ कुछ सब कुछ पहले जैसे ही है, टोनी सिंह बोला। नया कुछ भी नहीं हुआ? नहीं सर, बंधक और आतंकवादी स्कूल के लाइब्रेरी हॉल में बंद हैं। देर से फायरिंग की कोई आवाज़ नहीं है, लगता है वहाँ सब कुछ शांत है। सर, मुझे एक मौका दीजिए। टोनी सिंह कठोर सर में क्या उठा। मैं अपने पर कंट्रोल करूँ, मधुकर पांडे बोला। जी सर। टोनी सिंह के चेहरे पर खतरनाक भाव थे।
मैं तुम्हें पहले भी समझा कर गया था कि हमें ऐसा कुछ नहीं करना है कि बंधकों की जान पर आ बने। हमारा पहला काम है उन आतंकवादियों के पास फंसे लोगों को सुरक्षित वहाँ से निकालना। दूसरा काम है आतंकवादियों को पकड़ना या ख़त्म करना। जी सर, बहुत खून खराबा किया है इन आतंकवादियों ने, मधुकर पांडे ने होंठ बीच कर कहा और आगे बढ़ने लगा। टोनी सिंह साथ चल पड़ा। लाइब्रेरी हॉल पहली मंजिल पर है। हाँ सर, टोनी सिंह बोला। मुझे पता चला है कि आतंकवादियों ने बंधकों के लिए खाने की मांग की थी। खाना आया पड़ा है, परंतु समझ में नहीं आ रहा कि उन तक कैसे पहुंचाया जाए। सुबह से लोग भूखे होंगे तो खाना कैसे उन्हें दिया जाए सर? अगर उनके पास लाइब्रेरी हॉल के दरवाजे पर गए तो वो घबरा कर बंधकों को गोलियाँ मार देंगे। वो सोचेंगे कि हम हमले की तैयारी कर रहे हैं, टोनी सिंह ने कहा। मधुकर पांडे ने मोबाइल निकाला और नंबर मिलाने लगा। जल्दी उसकी खुराना से बात हो गई। खुराना, मैं राजौरी स्कूल पब्लिक में हूँ। सॉरी, मैं राजौरी पब्लिक स्कूल में हूँ। यहाँ बंधकों के लिए खाना आया पड़ा है, उन्हें कैसे दें? मैं अभी आतंकवादियों से बात करता हूँ, उधर से खुराना ने कहा। इन्हें बातों में लगाए रखो, थोड़ा वक्त खपाओ। वही कर रहा हूँ। खाने के बारे में बात करके अभी तो मैं फ़ोन करता हूँ। मधुकर पांडे ने फ़ोन बंद करके लाइब्रेरी हॉल की तरफ़ देखा। वो सामने, परंतु कुछ दूर था। कमांडोज ने स्कूल की पहली मंजिल पर पोजीशन ले रखी थी, परंतु वो लाइब्रेरी हॉल से दूर थे। सर, टोनी सिंह बोला, मैं कुछ कहूँ? कहो, आखिर हम कर क्या रहे हैं? मधुकर पांडे ने टोनी सिंह के गुस्से से भरे चेहरे को देखा। हम मुनासिब मौके का इंतज़ार कर रहे हैं, मधुकर पांडे ने कहा। वो मौका जब भी हमारे सामने आएगा, तब भी तो बंदूकों को ताक पर रखकर खतरा उठाना पड़ेगा उनकी जान का। तो क्यों नहीं हम पहले ही हरकत में आ जाते? टोनी सिंह ने भिचे स्वर में कहा। तुम बहुत जल्दबाज हो टोनी सिंह। मैं इन आतंकवादियों को बुरी मौत मार देना चाहता। अभी इसका वक्त नहीं आया। कब आएगा वक्त? हम धीरे धीरे इन आतंकवादियों की तरफ़ बढ़ रहे हैं। मुझे तो ये बढ़त दिखाई नहीं देती। हमारी योजना चल रही है। मधुकर पांडे की निगाह बातें करते हर तरफ़ जा रही थी। तुम अपनी वो ड्यूटी करो जो तुम्हें करने को दी है। मैं मामले को संभाल रहा हूँ। बात सिर्फ़ एक जगह की होती तो हमने कुछ कर दिया होता। तीन जगह एक साथ हमला किया गया है। हर जगह आतंकवादियों ने सत्तर अस्सी बंधक बना रखे हैं, यानी कि लगभग ढाई सौ बंधक हुए। अगर हमने एक जगह हमला करके सब कुछ अपने काबू में करने की कोशिश की तो दूसरी जगह पर बंधकों की जान का खतरा पैदा हो जाएगा। वो कैसे सर? इन आतंकवादियों की आपस में ज़रूर बात हो रही होगी। बशीर नाम का आतंकवादी जो पकड़ा गया विकासपुरी के सिनेमा हॉल से, उसने बताया कि तीनों जगहों के आतंकवादियों से लीडर नाम का कोई व्यक्ति बात करता है। वो तीनों ग्रुपों के संपर्क में है। एक जगह गड़बड़ होती पाकर वो बाकी जगह के आतंकवादियों से बंधकों को ख़त्म करने को कह सकता है। तो हमें तीनों जगहों पर एक साथ हमला करना चाहिए। मैंने बोला तो योजना पर काम चल रहा है, इस मामले में तेज़ी से आगे नहीं बढ़ा जा सकता। मधुकर पांडे ने गंभीर स्वर में कहा, पहले हमें आतंकवादियों को थकाना होगा, हताश करना होगा। इसके लिए हमें वक्त बिताना है ज़्यादा से ज़्यादा। उन्हें बातों में लगाए रखना है। कल से कुछ ना होता पाकर आतंकवादी थकने शुरू होने लगेंगे।
राजौरी पब्लिक स्कूल का लाइब्रेरी हॉल, असलम, नदीम और आबू। लाइब्रेरी हॉल के फर्श पर स्कूल के बच्चे, कई बच्चों के माता पिता और दो टीचरें बंधक के रूप में बैठे हुए थे। भूख के मारे उनका बुरा हाल था। सुबह से खाने को कुछ नहीं मिला था, परंतु मौत का खौफ उनके भीतर इस तरह भर दिया गया था कि किसी की हिम्मत न हो रही थी कुछ कहने की भी। सबके चेहरे निढाल हो रहे थे। कुछ छोटे बच्चे रह रहकर रो पड़ते थे, परंतु पास में मौजूद कोई ना कोई बड़ा उन्हें फ़ौरन चुप करा देता था। नदीम एक बैग के पास पहुंचा और भीतर हाथ मारकर मुट्ठी भर काजू निकाले और गन थामे टहलता हुआ उन्हें खाने लगा। तभी उसे खाता पाकर एक बच्चा कह उठा, मुझे भी खाने दो, बहुत भूख लगी है। नदीम ने एक काजू उसकी तरफ उछाल दिया। काजू फर्श पर गिरा। बच्चे ने तुरंत झपट्टा मारा और काजू उठाकर मुंह में डाला और वापस अपनी जगह पर बैठ गया। मुझे भी दो, मुझे भी भूख लगी है, दूसरा बच्चा बोला। चुप रहो, आबू गुर्रा उठा, हमारे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं है। तुम भी तो खा रहे हो, वो बच्चा क्या उठा, मुझे भी दे दो, बहुत भूख लगी है। आबू दांत पीसता बच्चे के पास पहुंचा और उसके सिर के बालों को पकड़कर उठाया। बच्चा चीख कर रो पड़ा। तभी साठ बरस का एक आदमी उठा और गुस्से से कह उठा, ये क्या कर रहे हो? सब भूखे बच्चे हैं, इन्हें भूख लग रही है और तुम? तू क्यों बोला? आबू ने बच्चे को छोड़ा और उस आदमी को देखकर गुर्राया, तुम भूखे लोगों पर अपनी दरिंदगी दिखा रहे। वो बात पूरी नहीं कर सका। आबू ने गन सीधी की और ट्रिगर दबा दिया। टर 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 टर। ढेरों गोलियां निकली और उसकी छाती और चेहरे पर धंसती चली गई। वो कटे पेड़ की तरह नीचे जा गिरा। लोगों की दहशत भरी चीखें गूंज उठी। कई बच्चे रो उठे। चुप! नदीम दहाड़ उठा। कई सहम कर चुप हो गए। है कोई और जो कुछ कहना चाहता है? आबू ने वैशी स्वर में कहा। सब चुप। तुम लोगों को खामोश रहने को कहा, इसलिए खामोश रहो। आबू पूर्व स्वर में कह उठा, जिंदा रहना चाहते हो तो हमारी बात माननी होगी, वरना एक एक करके सब इसी तरह मारे जाओगे। हर एक चेहरे पर खौफ नाच रहा था। उनके चेहरों का हाल देखते ही बनता था। तभी सैटेलाइट फ़ोन बजने लगा। चिड़िया के चहकने की आवाज़ें गूंजने लगी। असलम फ़ोन की तरफ बढ़ा और उसे उठाकर बात की। हेलो, मेरी बात पर सोच लिया होगा तुमने? खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। कैसी बात? असलम के होठों से निकला। भारत सरकार तुम तीनों को मुंह मांगा पैसा देने को तैयार है। बंदूकों को छोड़ो, पैसा लो और निकल जाओ हिंदुस्तान से। ऐसा करने का क्या फ़ायदा? असलम कड़वे स्वर में बोला। हम दोबारा लौट आएंगे। क्यों? क्योंकि हमने अपने चार साथियों को छुड़ाना है। तुम उन्हें आज़ाद कर कश्मीर की तरफ से सीमा क्यों नहीं पार करा देती? मेरा बस चले तो मैं उन्हें प्लेन में बिठाकर छोड़ाऊँ। उधर से खुराना ने गहरी सांस लेकर कहा, सरकार के बड़े लोग इस बारे में विचार विमर्श कर रहे हैं। पैसा लेकर जब भी हिंदुस्तान से जाना चाहो तो तुम लोगों को रास्ता दे देंगे। बकवास मत करो, हमें अपने साथी चाहिए। रात नौ बजे फ़ोन करूँगा इस बारे में। भारत सरकार की नीयत ठीक नहीं लगती। क्यों, क्या कर दिया भारत सरकार ने? रॉयल नाइट क्लब की छत पर तुम लोगों ने कमांडोज उतारे हैं, मैंने टीवी पर देखा है। बस इतनी सी बात से घबरा गए? मैं घबरा नहीं रहा, असलम कठोर स्वर में बोला। मैं ये कहना चाहता हूँ कि भारत सरकार की नीयत ठीक नहीं है हमारे साथियों को तिहाड़ जेल से आज़ाद करने को लेकर। नीयत ठीक होती तो वहाँ कमांडोज ना उतारे गए होते।
तुम यूँ ही वहम में पड़ रहे हो। सरकार अपना काम कर रही है और स्पेशल फोर्स अपना काम कर रही है। हम तो मजबूर है कि कुछ कुछ नहीं कर सकते। बंधक तुम लोगों के पास है। वैसे तुम्हारा दल नंबर एक मेरी बात पर सोच रहा है। कौन सी बात? यही कि पैसा लेकर देश से निकल जाने की। उनसे शायद सौ करोड़ में सौदा हो जाए। बकवास मत करो, असलम गुर्रा उठा। तुम इस तरह मेरा दिमाग ख़राब नहीं कर सकते। तुम्हें बंधकों के बारे में सोचना चाहिए कि वो भूखे हैं और जो भी भूख के बारे में कहता हूँ उसे गोली मार देते। ऐसा मत करो। खुराना की गंभीर आवाज़ आई। रात तुम लोगों ने सैकड़ों लोगों को मार दिया। अब खून खराबा बंद कर दो। हमारी बातचीत चल रही है। ऐसे में कोई मरना नहीं। मैंने तुम्हें खाने के लिए कहा था, असलम दांत भींच कर बोला। खाना आ चुका है, इसलिए तो मैंने तुम्हें फ़ोन किया कि बोलो खाना तुम्हें कैसे दें। दरवाजे के बाहर रख दो, कोई चालाकी नहीं होनी चाहिए। कुछ किया तो कुछ नहीं होगा। हम जानते हैं कि कुछ होने पर तुम लोग बंधकों को मार दोगे। अकल है तुम में। भारत सरकार कोशिश कर रही है कि तुम्हारी मांग को मान ले। इसके बिना तुम्हारी सरकार के पास कोई रास्ता भी नहीं है। परंतु ये याद रखो कि हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। अपनी सरकार से कहो कि जल्द से जल्द वो हमारे चारों साथियों को जेल से रिहा करके कश्मीर की तरफ से सीमा पार पहुँचा दे। ऐसा होते ही हम बंधकों को आज़ाद करके चले जाएँगे। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि ऐसा जल्दी हो। खाना दरवाजे के बाहर रखकर वहाँ से तुम्हारे लोग दूर चले जाएँगे। हाँ, मैं तुम्हें फ़ोन करूँगा कि बाहर से तुम खाना ले सकते हो। खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। एक बात और कहो, हम भीतर से देख रहे हैं कि स्कूल में हर तरफ कमांडोज पोजीशन लिए हुए हैं, तो इससे तुम्हें क्या? इन सबको स्कूल परिसर से दूर हट जाने को कह दो। ये मेरे बस में नहीं है। मेरा काम तुम लोगों से बातचीत करना, मेरी ये बात मानना भी तुम्हारे काम में शामिल है। असलम गुर्रा उठा। नहीं मानी तो बंधकों को लगता है तुम अपने साथियों को जेल से निकालना नहीं चाहते। अब खामखा का पंगा डाल रहे हो। कमांडोज को वहाँ से हटाया नहीं जा सकता। तुम बार बार बंधकों को मारने की धमकी मत दो। अगर ऐसा किया गया तो तुम पर हमला बोल दिया जाएगा। <clears throat> Sorry. तुम हमसे मुकाबला करना चाहते हो? असलम पुनः गुर्राया। नहीं, हम चाहते हैं कि तुम लोगों की बात मानकर यह मामला शांति से निपटा लें। अब तुम ही पंगा डाल रहे हो। थोड़ी देर आराम से रहो। मेरा ख्याल है कि तुम्हारी मांगें जल्दी मान ली जाएँगी। जब खाना बाहर दरवाजे के पास रख दिया जाएगा तो मैं तुम्हें फ़ोन पर खबर दे दूँगा। इसके साथ ही उधर से खुराना ने फ़ोन बंद कर दिया था। असलम ने दांत भींचे फ़ोन कानों से हटाया। नदीम उसके पास आ पहुँचा। क्या हुआ? नदीम ने पूछा। खाना बाहर दरवाजे के पास रखा जाएगा, असलम कठोर और गंभीर स्वर में बोला। फिर तो हमें सतर्क रहना होगा कि खाने के चक्कर में वो गड़बड़ न कर दें। बंधक के होते वो गड़बड़ करने का फैसला हौसला नहीं करेंगे, असलम ने कहा। एक बात मुझे अभी महसूस हुई नदीम। क्या? हम फंस चुके हैं। फंस चुके हैं? वो कैसे? नदीम के माथे पर बल पड़े। भारत सरकार अगर बंधकों की परवाह ना करे तो वो हमें कुत्तों की मौत मार देगी। क्यों ना परवाह करे? हिंदुस्तान की सरकार इन लोगों की वो करेगी। ज़रूरी नहीं है। मैंने बाहर फैले कमांडोज हटाने के लिए कहा तो मुझे मना कर दिया गया। क्या कहा? यही कि कमांडोज नहीं हटाए जाएँगे। ये ठीक है कि हमारे यहाँ हमारा यहाँ कब्ज़ा है, परंतु हिंदुस्तान की सरकार जब भी चाहे हमारा खेल खत्म कर सकती है। वो हम सबको मार देंगे, असलम ने भिचे स्वर में कहा।
तू वहम में पड़ गया है। मैं सच कह रहा हूँ। असलम, तू वहम में पड़ गया है। नदीम ने दृढ़ता भरे स्वर में कहा यह बंधक हमारी सुरक्षा की गारंटी है। इनके होते हुए हम पर भारत सरकार हमला नहीं करेगी। अली ने भी यही कहा था कि जब तक बंधक हमारे पास नदीम, असलम ने पूर्व स्वर में कहा, मान ले कि भारत सरकार ने हमारी मांगें मान ली। जिन चार लोगों को हमने जेल से छुड़ाने को कहा है, उन्हें भारत सरकार ने कश्मीर की तरफ़ से सीमा पार करा दी। उसके बाद हमारा क्या होगा? फिर हम भी वापस चले जाएँगे। कहाँ? पाकिस्तान? कैसे जाएँगे? ये तो ये प्लान तो लीडर के पास है, वही हमें बताएगा। पहले वो चारे, चारों छूटे तो सही। असलम ने कुछ नहीं कहा। तो हिम्मत हार रहा है असलम। ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि पहली बार मुझे अपनी स्थिति का सही आभास हुआ है, इसलिए ये सब सोचा। हम प्लान को ठीक से अंजाम देना तो बेकार का कुछ मत सोच। असलम ने नदीम को देखकर सिर हिलाया। आबू गन थामे बंदूकों के बीच टहल रहा था। कोई समस्या है? दूर से ही आबू ने पूछा। नहीं, नदीम ने कहा, अभी बाहर खाना रखा जाएगा। खाने का ज़िक्र आते ही बंदूकों के चेहरों पर राहत दिखने लगी। तभी लाइब्रेरी हॉल के दरवाजे के बाहर बर्तन रखे जाने की आहटें मिली। दोनों की नज़रें मिली। नदीम दरवाजे के पास जा पहुँचा और कान लगाकर बाहर की आहट सुनने लगा। असलम दरवाजे से दस फीट हटकर बनी खिड़की के पास सावधानी से खड़ा हुआ और बाहर झांकने का प्रयत्न करने लगा। काले कपड़े पहने दो कमांडोज दिखे और नीचे पड़ा बड़ा सा पतीला दिखा। वो ऐसे ही खड़ा रहा। दोनों कमांडोज जाते रहे और पतीले प्लास्टिक के बैग वगैरह सामान ला ला कर रखते रहे। पाँच सात मिनट यही होता रहा, फिर शांति छा गई। नदीम ने असलम को देखकर इशारे से पूछा कि बाहर का क्या हाल है? असलम ने भी इशारे से बता दिया कि दरवाजे के बाहर के लोग चले गए। नदीम दरवाजे से हटा और गन थामे बंदूकों की ओर बढ़ गया। हाँ आबू ने नदीम से पूछा, दरवाजे के बाहर खाना शायद रख दिया गया है तो दरवाज़ा खोलो और खाने को भीतर ले लो। असलम बताएगा इस बारे में। नदीम ने खिड़की पर खड़े असलम को देखकर कहा। असलम बराबर बाहर देख रहा था। बाहर अब कोई हलचल नहीं थी, कोई नज़र नहीं आ रहा था। दो तीन मिनट बीते कि सैटेलाइट फ़ोन बज उठा। चिड़िया के बोलने की आवाज़ गूंज उठी। हेलो, असलम ने बात की। दरवाजे के बाहर खाना रखा है, ले लो। खुराना की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। कोई चालाकी की तो बच्चों की तरह बात मत करो। दस बार तो तुम्हें कह चुका हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है। हमारी मांगों की तरफ़ ध्यान दो, हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, असलम कठोर स्वर में बोला। हमें तुमसे ज़्यादा जल्दी है, तुम लोगों को अपने देश से भगाने की। फ़िक्र मत करो, रात को फ़ोन करूँगा। इसके साथ ही उधर से खुराना ने फ़ोन बंद कर दिया था। असलम फ़ोन कान से हटाता क्या उठा? बाहर से खाना उठा लो। नदीम और आबू की नज़रें मिली। कौन उठाएगा खाना? आबू बोला, हम। हम नहीं। कहीं बाहर के कमांडोज हम पर गोलियाँ न चला दें। ये काम इन्हीं में से करेंगे। आबू की निगाह बंदूकों पर फिरने लगी। बंधक उन दोनों को ही देख रहे थे। ए, तुम उठो, तुम भी। चार लोगों को उठाया गया। दरवाजे के पास लाया गया। नदीम ने दरवाज़ा खोला और गन थामे सावधानी से दाएँ बाएँ झांका। दोनों तरफ़ छः फीट चौड़ी गैलरी थी जो कि सुनसान थी। दरवाजे के पास ही तीन पतीले, दो प्लास्टिक के बड़े बंद लिफाफे और दस पानी के बड़े बड़े जार, बीस लीटर की बोतलें रखे थे। उन चारों बंदूकों ने वो सारा सामान उठाकर कमरे के भीतर रखा, फिर दरवाज़ा बंद कर दिया गया।
विकासपुरी का सिनेमा हॉल, सात तारीख शाम पाँच बजे। आतंकवादियों के तीनों दलों में से सबसे बुरा हाल इसी दल नंबर तीन का था। अब सिनेमा हॉल के भीतर सब सिनेमा हॉल के भीतर बंद थे। मध्यम सी रोशनी वहाँ फैली थी। उस रोशनी में सब कुछ स्पष्ट न, स्पष्ट तो नहीं, परंतु काम चलाई देखा जा रहा था। हॉल की कुर्सियों पर, कुर्सियों की लाइन में नीचे हर तरफ़ लाशें ही लाशें बिखरी पड़ी थी। जो साठ सत्तर लोग ज़िंदा बचे थे, उन्हें सैफ और मिर्ज़ा ने स्क्रीन के सामने वाले, सामने खाली जगह पर इकट्ठा करके बिठा रखा था। कल रात से यही हाल था यहाँ का। बंधकों के खाने के लिए कुछ नहीं था। इसी वजह से उनकी हालत बुरी पड़ी हुई थी। कोई कभी कभार खाने को कहता तो उसे डपट कर चुप करा दिया जाता। सैफ सबसे आगे वाली कुर्सियों की कतार में बैठा था। मिर्ज़ा गन थामे बंदूकों के आसपास टहल रहा था। तभी सैटेलाइट फ़ोन बजने लगा। वहाँ चिड़िया के चहकने की आवाज़ गूंजने लगी। सैफ ने हाथ बढ़ाकर पास की सीट पर रखा सैटेलाइट फ़ोन उठाया और कॉलिंग स्विच दबाकर उसे कान से लगाया। हेलो। दल नंबर तीन का सैफ बोल रहा है? अली की आवाज़ कानों में पड़ी। सैफ चौंक कर सीधा बैठ गया। जनाब, मैं सैफ ही हूँ। सैफ ने संभले स्वर में कहा, सब ठीक है? बेहतर है जनाब। तुम्हारे दल की तरफ़ से कोई हलचल मुझे सुनाई नहीं दी? उधर से अली ने पूछा, हम विकासपुरी के सिनेमा हॉल में हैं। साठ से अस्सी तक बंधक है हमारे पास। आज सुबह सबसे आगे न्यूज़ चैनल को फ़ोन कर अपनी मांगें बता दिए कि अगर 24 घंटों में हमारी मांगें ना मानी गई तो हम बंधकों को मारना शुरू कर देंगे। शाबाश! मुझे सबसे ज़्यादा तुम्हारे दल से आशा है सैफ। हम सच में बढ़िया काम करके दिखाएँगे। बाकी दोनों दलों की बात अब न्यूज़ चैनल से नहीं हो रही, खुराना नाम के आदमी से हो रही है। ये मुझे नहीं पता। यहाँ पर टीवी भी तो नहीं है कि बाहर की खबरें हम जान सकें। बंधकों को कुछ खाने को दिया गया? यहाँ खाने का कोई इंतज़ाम नहीं है जनाब। ऐसे काम नहीं चलेगा। बंधकों को बकरे की तरह खिला पिलाकर सलामत रखो, यही तुम लोगों की ढाल बनेंगे। न्यूज़ चैनल में फ़ोन करो, उन्हें खाने पीने के सामान के बारे में कहो, तब वो तुम्हें खुराना का फ़ोन नंबर देंगे। खुराना भारत सरकार का वो नुमाइंदा है जो तुम तीन दलों से बात कर रहा है। बात होने पर उसे अपनी मांगें बताओ। समझ गए जनाब? मुझे सबसे ज़्यादा तुम्हारे दल से ही आशा है। अली की आशा मत तोड़ना। हम सबसे बढ़िया काम करके दिखाएँगे जनाब, सैफ ने दृढ़ स्वर में कहा। शाबाश। परंतु जनाब, बशीर पकड़ा गया वो, उसने ज़रूर कहीं पर गलती की होगी, तभी वह पकड़ा गया। मुझे इस बात का बहुत दुख है कि मेरा बच्चा हिंदुस्तानियों के कब्ज़े में पहुँच गया, लेकिन तुम दोनों हिम्मत मत हारना, दिखा देना कि दो बीस के बराबर हैं। ज़रूर जनाब, हम दिखा देंगे। सैफ के होठों से गुर्राहट निकली। ऊपर से अली ने फ़ोन बंद कर दिया था, सॉरी, उधर से अली ने फ़ोन बंद कर दिया था। सैफ फ़ोन कान से हटाता क्या उठा, हमें कुछ करके दिखाना है श्याम। हाँ, हम ज़रूर दिखाएँगे। चंद कदमों की दूरी पर टहलता मिर्ज़ा क्या उठा, पता चला है कि हम लोगों से खुराना नाम का आदमी बात कर रहा है, सैफ ने कहा। हमसे तो उसने बात नहीं की, उसके पास हमारा नंबर नहीं होगा। मैं न्यूज़ चैनल को फ़ोन करता। तभी हॉल में कुछ रोशनी चमकी। सैफ चौंक कर उठा। मिर्ज़ा की निगाह पीछे बाहर निकल वाले निकलने वाले दरवाजे पर पड़ी। वो दरवाज़ा खुला था। किसी को बाहर भागते देखा? साले हरामजादे! मिर्ज़ा गला फाड़कर चीखता उस तरफ दौड़ा।
तू कल रात से ही सीटों के बीच छुपा होगा और अब मौका देखकर दरवाज़ा खोलकर भाग रहा है। पल भर में ही वहाँ खलबली मच गई थी। सैफ गन थामे सतर्क भाव से बंदूकों पर गुर्रा कर बोला, हिलना मत, बैठे रहो, जो भी उठा उसे मार दिया जाएगा। सब सहमे से बैठे रहे। सैफ की निगाह बार बार दूर उस दरवाजे की तरफ़ उठ रही थी। उसने मिर्ज़ा को वहाँ पहुँचते और दरवाज़ा बंद करते देखा। रोशनी की जो लकीर भीतर आ रही थी वो दरवाज़ा बंद होने के साथ ही लुप्त हो गई थी। सब ठीक है श्याम? सैफ ने चिल्लाकर ऊँचे स्वर में पूछा। सब ठीक है? मिर्ज़ा की आवाज़ आई। सैफ होठ बीचे बंदूकों के बीच टहलता कह उठा, हमसे रहम की उम्मीद मत करना, जिसने भी गड़बड़ करने की कोशिश की वो मारा जाएगा। हमें भूख लगी है, एक ने हिम्मत करके कहा। भूख? खामोश रहो, खाना आएगा तो मिल जाएगा, चुपचाप बैठे रहो। मिर्ज़ा पास आ पहुँचा। सैफ उसे देखकर बोला, कोई कल रात से ही सीटों के बीच छुपा हुआ था, मौका देखकर वो अब भाग निकला। हाँ ऐसा ही, कोई और भी छुपा हो सकता है, सैफ ने होठ बीच कर कहा। हो सकता है, परंतु हम कुछ कर नहीं सकते, यहाँ मध्यम रोशनी है। ऐसे छिपे इंसानों को ढूंढना कठिन है, क्योंकि हर जगह लाशें बिखरी हैं। लाशों के बीच हमें नहीं पता लगेगा कि कोई छुपा है, वो ज़िंदा है, मिर्ज़ा ने दांत भींच कर कहा। लेकिन इस बारे में हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा छिपा इंसान ज़्यादा से ज़्यादा बाहर ही निकलना चाहेगा। साले ये हिंदुस्तानी बहुत बड़े मक्कार होते हैं, सैफ ने खतरनाक स्वर में कहा। तभी तो हमें इन्हें सबक सिखाने आए हैं। मैं न्यूज़ चैनल को फ़ोन कर रहा हूँ, कहकर सैफ हाथ में दबे सैटेलाइट के बटन दबाने लगा। फ़ौरन ही दूसरी तरफ़ बेल जाने लगी। हेलो, उधर से आती आवाज़ सैफ के कानों में पड़ी। सैफ पहचान गया कि इसी आवाज़ वाले को सुबह उसने मांगे बताई थी। पहचाना मुझे? मैं राम बोल रहा हूँ। विकासपुरी सिनेमा हॉल मेरे कब्ज़े में है। तुम राम नहीं हो सकते। मैंने पहले भी कहा है कि राम नाम का आदमी ये काम नहीं कर सकता। आवाज़ आई। मेरे साथी का नाम श्याम है, वो भी झूठ है। तुम्हारा एक साथी पकड़ा गया, उसने कई बातें बताई हैं। हम टीवी पर वही सब बता रहे हैं। यहाँ टीवी नहीं है। तुम, तुम्हारे साथी का नाम बशीर है। तुम सब पाकिस्तान से आए हो, वहाँ से अली ने तुम्हें भेजा है दिल्ली में आतंक फैलाने के लिए। दिल्ली स्थित कोई लीडर नाम का आदमी तुम लोगों को रास्ते बता रहा है। तुम लोग दिल्ली तक आते आते तीन दलों में बट गए। तुम लोग दल नंबर तीन हो। तुम्हारा नाम या तो सैफ है या फिर मिर्ज़ा। बहुत जानकारी है तुम्हारे पास, सैफ ने कड़वे स्वर में कहा। दल नंबर एक ने साउथ एक्सटेंशन के रॉयल नाइट क्लब पर कब्जा करके बंधक बना रखे हैं। उस दल में चार लोग हैं, शाहिद, खान, अदनान और नवाब। दल नंबर दो ने राजौरी पब्लिक स्कूल पर लाशें गिराकर कब्जा कर रखा है। उस दल में तीन लोग हैं, असलम, नदीम और आबू। अब तुम लोग अपने को छुपा नहीं सकते। तुम तो सच में बहुत तुम तो सच में बहुत कुछ जानते हो, सैफ गुर्रा उठा। मैं ही क्या, ये बातें तो पूरा हिंदुस्तान जान रहा है। बशीर ने तुम्हारे बशीर तुम्हारे साथी ने सब कुछ बताया है। वो कुत्ता है जो उसने ये सब बता दिया, सैफ ने दांत किटकिटाए। उसकी जगह तुम फंस गए होते तो तुम भी बताते। नहीं, मैं कभी भी अपना मुंह नहीं खोलता। जब डंडा नीचे से चढ़कर मुंह के रास्ते बाहर निकलता है तो अपने साथ भीतर की बातें भी बाहर ले आता है। तुमने कभी डंडा चढ़ते देखा है? मेरे ख्याल में तो तुम्हें डंडा कभी डंडा नहीं चढ़ा होगा। बकवास मत करो, ज़्यादा बोले तो हम बंधकों को मारना शुरू कर देंगे, सैफ ने खतरनाक स्वर में कहा। इस तरह की धमकी मत दो, हम तो सिर्फ़ बातें कर रहे हैं, उधर से कहा गया। हमारी मांगों का क्या हुआ? हमारे साथियों को जेल से मैं इस बारे में कुछ नहीं कर सकता। इस बारे में तुम्हें खुराना साहब से बात करनी होगी। खुराना? भारत सरकार का वो नुमाइंदा जो तुम लोगों से बातचीत कर रहा है। ये बात तुमने सुबह क्यों ना कही? तब मुझे भी नहीं पता था। मैं उससे कैसे बात करूँ? फ़ोन नंबर नोट करो, बता रहा हूँ। उसने फ़ोन नंबर बताया। सैफ ने दिमाग में नंबर को सुरक्षित रखकर कहा, हम दिल्ली को तबाह करके जाएँगे, बर्बाद कर देंगे। तुम लोगों के बच्चे बड़े होंगे तो बर्बादी के निशान देखकर पूछेंगे कि ये किसने किया। तो तब उससे कहना कि कभी पाकिस्तान से कुछ लोग आए थे, ये उनके डंडे के निशान हैं। मैं तुमसे ज़्यादा बात नहीं करना चाहता, उधर से कहा गया, क्योंकि तुम बात बात पर बंदूकों को मारने की धमकी देते हो। दिल्ली की वही कमज़ोरी तो हमारे हाथ में है। उधर से फ़ोन बंद कर दिया गया। साला हरामी कहीं का। सैफ ने दांत बीच कर कहा खुराना के नंबर मिलाने लगा। क्या हुआ? उसे बड़बड़ाते पाकर चंद कदमों की दूरी पर मिर्ज़ा ने पूछा। बशीर ने सब कुछ बक दिया है हिंदुस्तान वालों को, सैफ ने तीखे लहजे में कहा। यह तो बुरी बात है। सैफ ने सैटेलाइट फ़ोन कान से लगाया हुआ था। दूसरी तरफ़ बेल जा रही थी। हेलो, एकाएक उधर से खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। तुम खुराना हो? सैफ ने दरिंदगी भरे स्वर में कहा। हाँ मैं ही खुराना हूँ। तुम कौन? विकासपुरी का सिनेमा हॉल मेरे कब्जे। समझा, तुम दल नंबर तीन हो, सैफ बोल रहे हो। खुराना एकाएक कह उठा। सैफ सिटपिटा उठा। या फिर मिर्ज़ा बोल रहे हो? दो ही तो हो वहाँ, तुम वहाँ। सैफ या मिर्ज़ा, बशीर तो हमारे पास है। तुम बकवास बहुत करते हो, सैफ गुर्रा उठा। दल नंबर एक वाले मुझे कुत्ता कहते हैं, उधर से खुराना ने सरल सरल स्वर में कहा। फिर तो तुम ज़रूर कुत्ते ही होगे। तुम्हें यह पसंद है तो तुम भी यही कह लो। वैसे तुम लोगों का दल ढीला काम कर रहा है। क्या मतलब? दल नंबर एक और दो को तो बंदूकों के लिए खाना भी दे दिया गया, परंतु तुम मुझसे पहली बार बात कर रहे हो। मैं तुम्हें बता दूँ कि बंदूकों के लिए खाना तैयार है, ये बताओ कि कैसे? मैंने इसलिए फ़ोन नहीं किया, सैफ दांत किटकिटा उठा। तो किस लिए किया? अपनी मांग बताने के लिए। हमारे पास साठ से अस्सी बंधक हैं। उनकी ज़िंदगी सलामत चाहते हो तो हमारी मांग मान लो। हम बंधकों को आज़ाद कर देंगे, वरना सबको लाशों में बदल देंगे। अपनी मांगें बताओ। हमारे चार साथी तिहाड़ जेल में बंद हैं, बुंदू खान, तौफीक, रहमान और सुलेमान पिद्दा। उन्हें आज़ाद करो और कश्मीर की तरफ़ सीमा, कश्मीर की तरफ़ से सीमा पार करा दो। अगर हिंदुस्तान ने ये मांग ना मानी तो लाशें गिनते रहना हमारे जाने के बाद। सैफ ने खतरनाक स्वर में कहा, ये चारों तो बहुत खतरनाक आतंकवादी हैं। खुराना की शांत आवाज़ कानों में पड़ी, ये आतंकवादी नहीं, हमारे साथी हैं और तुम भी तो आतंकवादी हो और मैंने कब कहा कि ये चारों तुम्हारे साथी नहीं हैं? बकवास मत करो, इन्हें आज़ाद करो और ये मेरे बस में नहीं है कि तिहाड़ जेल जाऊँ, इन्हें आज़ाद करके सीमा पार करा दूँ। ये सरकार का मामला है, मैं तुम्हारी मांग अभी सरकार तक पहुँचा देता हूँ। फैसला तो उन्होंने ही करना है। उन्हें यह भी कह देना कि मांगें ना मानी गई तो लाशें गिनते गिनते परेशान हो जाओगे। सैफ ने दांत पीस कर कहा, मैं तुम्हारी कही सारी बात कह दूँगा। अब ये बताओ कि बंधकों के लिए खाना चाहिए?
मुझे परवाह नहीं उनकी। तुम्हें परवाह है तो बेशक खाना भिजवा दो। सच बात तो यह है कि एक घंटा पहले ही खाना वहाँ पहुँच चुका है। हमें मालूम था कि तुम लोग बंधकों के लिए खाना लेना चाहोगे। ये बताओ कि खाना कैसे तुम तक पहुँचाएँ? अगर तुम कोई दरवाज़ा खोल दो तो बकवास मत करो, सैफ ने तीखे स्वर में कहा। तुम ही बताओ कि कैसे हम तो खाना तुम्हें दें। सैफ ने दूर कुर्सियों के पार उस दरवाजे को देखा जहाँ से कल रात वे भीतर आए थे। तुम चुप क्यों हो गए? हम जिस दरवाजे से भीतर आए थे वो तुम्हें पता नहीं होगा। हमें सब पता है। ये क्यों भूलते हो कि तुम्हारा साथी बशीर हमारे पास है? वो इतना घबराया हुआ है कि बिना पूछे ही बकबक मत करो, सैफ गुर्रा उठा। ठीक है, तुम बताओ। खुराना की शांत आवाज़ कानों में पड़ी। उसी दरवाजे के बाहर खाना रखो और उसके बाद वहाँ कोई ना कोई ना हो। कोई चालाकी होशियारी दिखाने की कोशिश की तो हम बंदूकों को भून देंगे। एक भी ज़िंदा नहीं बचेगा। फिर मुझे मालूम है, लेकिन हम कुछ भी करने का इरादा नहीं रख रहे। हम शराफत से चल रहे हैं। ठीक है, कुछ ही देर में खाना उस दरवाजे के बाहर पड़ा होगा। अब मैं तुमसे कुछ पूछूँ? मतलब कहूँ? खुराना की आवाज़ में शांत भाव थे। क्या? चूँकि हमें कई खास बातें करनी है, इसलिए पहले अपना नाम बताओ। सैफ हो तुम या मिर्ज़ा? मैं राम हूँ और मेरे साथी का नाम श्याम। बेकार की बातें मत करो। हम कुछ खास बातें करने वाले हैं। मैं तुमसे कोई बात नहीं करना चाहता, मैं लेकिन मैं तो करना चाहता हूँ। ये बातें हम दोनों के फ़ायदे की हैं, तुम्हें ज़रूर सुननी चाहिए। जल्दी कह दो। अली ने तुम लोगों को धोखा दिया है, फंसा दिया। खुराना का गंभीर स्वर कानों में पड़ा। क्या मतलब? मैंने कहा है, अली ने तुम सबको मौत के मुँह में भेज दिया है, फंसा दिया है, अब तुम लोग बच नहीं सकते। क्या यही बकवास मुझे सुनाना चाहते थे? सैफ ने दांत भींच कर कहा यह बकवास नहीं है, हकीकत है। तुम्हें कुछ देर मुझसे आराम से बात करनी चाहिए, मैं सब कुछ बताऊँगा। तुम मेरा दिमाग ख़राब करने की चेष्टा कर रहे हो। नहीं, मैं कड़वा सच तुम्हारे सामने रख रहा हूँ। अब ज़रा सोचो कि तुम सब लोग तीन ग्रुपों में बटे लोगों को बंधक बनाए दिल्ली के तीन हिस्से में मौजूद हो। ये सब करने से पहले तुम लोगों ने सैकड़ों मासूम लोगों को मारा और अब अपने साथियों को जेलें से छोड़ देने, जेलों से छोड़ देने को कह रहे हो। तुमने कैसे सोच लिया कि सरकार तुम्हारी बात मानेगी? तो नहीं मानेगी, सैफ गुर्रा उठा। ये मेरा व्यक्तिगत विचार है, मैं सरकार नहीं हूँ। अपनी सोचों से तुम्हें समझा रहा हूँ कि तुम लोगों ने दिल्ली में सैकड़ों लाशें बिछा दी। ऐसे में हम तुम लोगों से नरमी का व्यवहार क्यों करें? इसलिए करोगे कि हमारे पास अभी भी ढेर सारे बंधक हैं। हम अभी भी लाशें बिछा, ठीक कहा तुमने। यही वजह है कि भारत सरकार तुम लोगों की बातें शायद मान ले। खुराना सामान्य से लहजे में उधर से कहे जा रहा था, लेकिन सोचा है तुमने कि मांगे मान भी ली तो तुम्हारा क्या होगा? हमारा? मान लो कि भारत सरकार ने तुम्हारी मांगे मान ली, उन चारों आतंकवादियों को तिहाड़ जेल से निकालकर कश्मीर की तरफ़ से सीमा पार करा दी। यही चाहते हो ना तुम? यही मांगे हैं ना तुम्हारी? हाँ। तो उसके बाद तुम लोगों का क्या होगा? हम भी निकल जाएँगे? निकल जाएँगे। ये बात शायद तुम लोगों से अली ने कही है कि तुम लोग भी निकल जाओगे हिंदुस्तान से, वो तुम्हें वापस पाकिस्तान ले जाएगा। अली ने यही कहा है ना तुमसे? खुराना का सर तेज हो गया। कुछ भी कहो, तुम्हें क्या?
अली तो क्या उसका बाप भी तुम लोगों को अब नहीं बचा सकता। खुराना ने कड़वे स्वर में कहा, मेरी बात का बुरा मत मानना। मैं तो तुमसे यूँ ही बात कर रहा हूँ और ये समझा रहा हूँ कि अली ने तुम लोगों से धोखा किया ये कहकर। अब तुम लोग अपनी मांगे तो हमसे मनवा सकते हो, परंतु खुद को नहीं बचा सकते। तुम लोग तो मरे ही मरे। बकवास मत करो, हमारे पास बंधक हैं, हम बंधकों के दम पर तुम लोग एक हद तक ही अपनी चाल चल सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं। ये क्यों भूलते हो कि हिंदुस्तान वाले बेवकूफ़ नहीं हैं? क्या ये इतना आसान काम है कि तुम लोग पाकिस्तान से हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली पहुंचो और गदर मचाकर सैकड़ों लोगों को मारकर सुरक्षित वापस पाकिस्तान पहुँच जाओ? हिंदुस्तान ने क्या चूड़ियाँ पहन रखी हैं या मुँह पर कालिक पोत रखी है कि तुम्हें जाने दिया जाएगा? किसने तुम्हारे दिमाग में यह भर दिया कि तुम लोग वापस पाकिस्तान पहुँच जाओगे? सैफ के दांत भिज गए। भारत सरकार तुम्हारी मांगे माने या ना माने, परंतु तुम लोग बहुत बुरी मौत मरने वाले हो। जैसे मैं तुम लोगों की लाशें अभी से ही देख रहा हूँ। मुंबई पर हमला करने वाले आतंकवादियों का हाल पता है ना तुम्हें कि कैसे हिंदुस्तान के कमांडोज ने चुन चुन कर एक एक आतंकवादी को मारा था? वही हाल, बल्कि उससे भी बुरा हाल तुम सबका होगा। ये कोई मजाक नहीं है कि दूसरे देश में जाकर सैकड़ों लाशें बिछाओ और सोचो कि पलट कर वापस पाकिस्तान पहुँच जाओगे। ये कभी नहीं होगा। अब तुम सच में कुत्ते हो। दल नंबर एक तुम्हारे बारे में ठीक कहता है। सैफ दांत पीस पीस कर क्या उठा। मेरे जैसे बहुत कुत्ते तुम्हें हिंदुस्तान में मिलेंगे। खुराना उधर से बेहद शांत स्वर में कह रहा था, लेकिन तुम्हें अपनी चिंता करनी चाहिए। मैं तुम दोनों को बचा सकता हूँ। क्या कहा? सैफ की आँखें सुकड़ी। मैं तुम दोनों को बचा सकता हूँ, सैफ और मिर्ज़ा, तुम दोनों को। तुम सच में मेरा दिमाग ख़राब कर रहे हो। नहीं, मैं तुम्हारे भले की बात कर रहा हूँ। इसी में हम दोनों का फ़ायदा है। दोनों का फ़ायदा है? सैफ ने होठ बीच का शब्द दोहराए। कैसा फ़ायदा? अभी भी मौका हाथ में, अपनी ज़िंदगी बचा सकते हो। मैं तुम्हें बहुत शानदार ऑफ़र दे रहा हूँ। भारत सरकार तुम्हें और तुम्हारे साथी को बहुत मोटी रकम देगी। उस पैसे के साथ जिस देश में जाना चाहो, वहाँ जाने वाले प्लेन में चढ़ा दिया जाएगा। दूसरे देश में तुम और तुम्हारा साथी आराम से अपनी ज़िंदगी बिता सकोगे। इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि जो बंधक तुम्हारे पास है वो छूट जाएँगे, सब काम खामोशी से हो जाएगा, किसी को पता नहीं चलेगा। ठीक कहते हो, सैफ कड़वे स्वर में बोला। मैं अभी पैसा तैयार करवाता हूँ, दस दस करोड़ तुम दोनों के लिए ठीक है। उधर से खुराना ने पूछा, ये ऑफ़र तुमने दल नंबर एक और दो को भी दी होगी? सैफ ने जहरीले स्वर में कहा, हाँ दिए। दल नंबर एक इस ऑफ़र पर गंभीरता से सोच रहा है। तुम सच में कुत्ते हो, तभी दल नंबर एक ने तुम्हें कुत्ता कहा। विषैले लहजे में क्या उठा सैफ? कुत्ते कुत्ते की बात छोड़ो, अपने बारे में सोचो। मेरी बात नहीं मानोगे तो अंत में तुमसे तुमने मरना ही है। ये बात तो पक्के से भी पक्की है, इसलिए कुत्ते की बात मानकर तुम लोग फ़ायदे में रहोगे। खुराना का स्वर बेहद शांत था। अली ने तुम सबको मौत के मुँह में भेजकर धोखा किया है तुमसे। तुम लोग किसी भी हाल में बचकर वापस नहीं जा सकते। बहुत सुन ली तुम्हारी बकवास, सैफ गुर्रा उठा। अपनी ज़ुबान बंद रखो और खाना पहुंचाओ। जो मांगे रखी हैं उन्हें जल्दी से पूरा करो, वरना हम बंधकों को मारना शुरू कर देंगे।
गुस्सा मत खाओ, तुम्हारी मांगों पर गंभीरता से विचार किया जाएगा और मैं चाहता हूँ कि तुम भी मेरी बात पर गंभीरता से विचार करो। तुम लोग बच नहीं सकते, बेशक तुम्हारी मांगें पूरी हो या बकवास बंद कर दो तुम, सैफ ने डांट किटकिटा कर कहा। ठीक है, तुम सोचने का मौका चाहते हो तो सोच लो, तुम्हें जल्दी नहीं तो मुझे भी जल्द मुझे क्यों जल्दी होगी? खाना उसी दरवाजे के बाहर रख दिया जाएगा तो मैं तुम्हें फ़ोन पर खबर दे दूंगा। दस बीस मिनट में मेरा फ़ोन आ जाएगा। खुराना सब्र के साथ कह रहा था। सिनेमा हॉल में काफ़ी लाशें पड़ी होंगी? बहुत, कहर भरे स्वर में कहा सैफ ने। हमने दिल खोलकर गोलियां चलाई हैं, कंजूसी नहीं की। मैं ये कहना चाहता हूँ कि लाशें सड़नी शुरू हो जाएंगी, बदबू से तुम लोगों को परेशानी होगी। अगर तुम हमें मौका दो तो दस मिनट में हम हॉल से सारी लाश उठवा। बहुत बड़े कुत्ते हो तुम, सैफ व्यंग से बोला। इस बात का तो भरोसा हो गया मुझे। पल भर की चुप्पी के बाद खुराना की आवाज़ आई, मैंने ये बात तुमसे सही कही है कि तुम लोग बचकर किसी भी स्थिति में नहीं निकल। हमारी मांगों की तरफ ध्यान दो, सैफ ने डांट किटकिटाकर कहा, वरना लाशों से इस सिनेमा हॉल का हम वो हाल कर देंगे कि कोई दिल्ली में कभी भी फिल्म देखने सिनेमा हॉल में कभी नहीं जाएगा। उधर से खुराना ने फ़ोन बंद कर दिया। दांत भींचे सैफ फ़ोन थामे कुर्सी पर आ बैठा। सामने ही बंधक लोग मौजूद थे, कुछ लेटे हुए थे, दो औरतों का घबराहट और भूख के मारे बुरा हाल था, कुछ बच्चे भी भूख से तड़प रहे थे, परंतु बड़ों ने उन्हें खामोश रहने पर मजबूर किया हुआ था। सैफ के चेहरे पर गंभीरता और परेशानी थी। तभी मिर्ज़ा ने दूर से ही पूछा, बात ठीक हुई श्याम? हाँ, वो लोग उस दरवाजे के बाहर खाना रख रहे हैं, सैफ ने गंभीर स्वर में कहा। ये तो अच्छी बात है। खान की बात सुनकर बंधकों में हल्की सी हलचल सी मच गई। फ़ोन करके हमें बताया जाएगा कि खाना रख दिया गया। हमें सावधान रहना होगा, वो कोई चाल चल सकते हैं, मिर्ज़ा ने कहा और बंदूकों के बीच में से निकलकर इस तरफ आने लगा। सैफ खामोश रहा। कम रोशनी में उसके चेहरे के भाव स्पष्ट नहीं दिख रहे थे। पास आने पर उसने नज़रें उठाकर मिर्ज़ा को देखा, परंतु चुप ही रहा तो मिर्ज़ा बोला, क्या बात है? मेरे सैफ उठ खड़ा हुआ। मेरे मन में कुछ है मिर्ज़ा। कह, ये काम करके हम कैसे निकल पाएंगे? भारत सरकार हमें क्यों जाने देगी? सैफ गंभीर स्वर में बोला। हम अपनी सुरक्षा के लिए सीमा तो कुछ बंधकों को साथ रखेंगे। क्या ये इतना आसान होगा? मिर्ज़ा ने सैफ के चेहरे के भाव समझने की चेष्टा की। लीडर हमें सीमा पार तक पहुंचाएगा, उसने प्लान बना रखा है। सच में वो हमें वापस पाकिस्तान पहुंचा देगा? तेरे को लीडर पर, अली पर भरोसा करना चाहिए, मिर्ज़ा ने कहा। सैफ खामोश रहा। क्या सोच रहा है? अली ने मुझसे वादा किया था कि वापसी के बाद वो मेरी शादी कश्मीरी लड़की से करा देगा। अली अपना वादा ज़रूर पूरा करेगा। तू किस वहम में पड़ गया? तेरे को किसी ने कुछ कहा क्या? सैफ गहरी सांस लेकर लेकर रह गया। दिल क्यों छोटा करता है? बाजी हमारे हाथ में है। तुम देखना भारत सरकार हमारी मांगे मानेगी। मैं दिल नहीं छोटा कर रहा। तो कड़क बोल, ढीला क्यों है? अभी हमें बहुत कुछ करना है, जीत हमारी होगी। वो तो मैं जानता ही हूँ कि जीत हमारी ही होगी, सैफ मुस्कुरा पड़ा। मिर्ज़ा ने सैफ का कंधा थपथपाया। मैं एक बार इस सिलसिले में लीडर से बात करना चाहता हूँ। सोचता क्या, कर ले बात, वो हमारी परेशानी दूर करने के लिए तो है। सैफ ने सैटेलाइट फ़ोन से लीडर के नंबर मिलाए। तभी मिर्ज़ा बंदूकों को देखकर गुर्रा उठा, ए बातें मत करो वरना भून दूंगा। तुम नीली कमीज़ वाले, अब की बार तुम्हें छोड़ना छोड़ना नहीं।
मिर्ज़ा की आवाज़ के साथ ही वहाँ मौत भरी खामोशी छा गई। सैफ ने फ़ोन कान से लगा लिया, दूसरी तरफ़ बैल जाने लगी। हेलो, लीडर की आवाज़ कानों में पड़ी। मैं सैफ। कहो सैफ, वहाँ पर क्या हो रहा है? वो बाहर खाना रख रहे हैं बंधकों के लिए, सैफ ने कहा। अच्छी बात है, सतर्कता से खाना लेना। वैसे भारत सरकार चालाकी करने की स्थिति में नहीं है। हम सफलता के करीब आ पहुँचे हैं। बहुत जल्द जेलों में बंद हमारे साथी छूट जाएँगे। लीडर की आवाज़ सैफ के कानों में पड़ी। ऐसा हो जाएगा? हो जाएगा क्या? कभी भी होने वाला है? लीडर के हंसने की आवाज़ आई। अब हिंदुस्तान की सरकार के पास और कोई रास्ता नहीं है हमारी बात मानने के अलावा। चार लोगों के लिए ढाई सौ लोगों की मौत नहीं चाहेगी हिंदुस्तान की सरकार। तुम नहीं जानते, दिल्ली तो क्या पूरे हिंदुस्तान में सनसनी फैली है, बल्कि दुनिया भर की नज़रें तुम लोगों पर है। दिखा देना है तुम लोगों ने कि पाकिस्तान की तरफ़ जो भी टेढ़ी, जो भी देश टेढ़ी आँख से देखेगा, पाकिस्तान के तुम जैसे जवान उस देश की बुरी हालत कर देंगे। तुम जैसे शेरों के दम पर ही तो पाकिस्तान सलामत है। पाकिस्तान को दुनिया का सरताज बना दो। इस तरह की हर कोई पाकिस्तान से डरे, कोई हमारा बुरा ना सोचे। हम ऐसे ही करेंगे लीडर। अली को दल नंबर तीन से बहुत उम्मीदें हैं। तुम्हारा तो अली हमेशा ही हमेशा ही तारीफ़ करता है। हम तारीफ़ के लायक काम करके दिखा भी देंगे लीडर। सैफ दृढ़ स्वर में कह उठा। मालूम है, तुम लोग सबसे तेज हो। सिनेमा हॉल में सब ठीक चल रहा है? सब ठीक है, सब कुछ हमारे कब्जे में खूब, ऐसा ही रहना चाहिए। काम के बाद हम कैसे पाकिस्तान पहुँचेंगे? बहुत आसान है, मेरा प्लान तैयार है, ज़रा काम तो पूरा। मैं तुम्हारा प्लान जानना चाहता हूँ, सैफ कह उठा। दो तरफ़ अपना दिमाग मत लगाओ, जो काम कर रहे हो वो करो। तुम लोगों को वहाँ से निकालना मेरी जिम्मेवारी है। अली ने यह काम मेरे हवाले कर रखा है। वक्त आने पर मैं ये काम पूरा करूँगा। तुम चिंता क्यों करते हो? मुझे लगता है कि अब हम कभी पाकिस्तान नहीं पहुँच सकेंगे। हिंदुस्तान सरकार हमें निकलने नहीं देगी, सैफ बोला। ऐसा तुम्हें क्यों लग रहा है सैफ? लीडर का स्वर शांत था। यूँ ही सैफ गंभीर था। तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं रहा? है लीडर, अली पर भी भरोसा है। पूरा है। क्या हमने कभी तुम लोगों से कोई बात झूठी या गलत कही? नहीं। तो फिर अपने मन में वहम मत पालो। मैं तुम सबको आसानी से सीमा पार कराकर पाकिस्तान पहुँचा दूँगा। मेरे आदमी तीनों जगहों पर फैले हैं। चाहो तो तुम्हें अभी वहाँ से निकाल कर पाकिस्तान पहुँचा दिया जाए। अभी? क्या बात करते हो? काम पूरा किए बिना मैं यहाँ से जाने की सोच भी नहीं सकता। शाबाश! लीडर हंसकर कह उठा, जज्बा कायम है तुम्हारे मन में पाकिस्तान के लिए कुछ कर दिखाने का। इस जज्बे को अपने दिमाग पर रख लो, फिर सब कुछ आसान और हाथ के भीतर लगेगा। रही बात पाकिस्तान तक वापस जाने की तो ये मेरे लिए चुटकियों जैसा काम है। मैं तैयार बैठा हूँ कि तुम काम पूरा करो और मैं तुम सबको पाकिस्तान पहुँचा दूँ। बातचीत खत्म हो गई। सैफ ने फ़ोन बंद कर दिया तो मिर्ज़ा बोला, तसल्ली हो गई सैफ? मिर्ज़ा का स्वर धीमा था। यूँ ही ये बात मन में आई थी, लेकिन अब ठीक है। हमें जल्दी से जल्दी ये काम पूरा करना होगा। काम हो रहा, तभी सैटेलाइट फ़ोन बजा। चिड़िया के चहकने की आवाज़ गूंजने लगी। हेलो, सैफ ने बात की। खाना बाहर रख दिया गया है। खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। बेखौफ होकर ले लो। कुत्ता साला। सैफ ने कड़वे स्वर में कहा और फ़ोन बंद करके मिर्ज़ा से बोला, इसी ने मेरा दिमाग घुमा दिया था कि हम यहाँ से बचकर नहीं जा सकते। तुम चार पाँच आदमी साथ लो और सावधानी से वो ताला, वो वाला दरवाज़ा खोलकर खाने का सामान उठा लो। सतर्क रहना। हिंदुस्तान वालों का कोई भरोसा नहीं। वे कहते कुछ है, करते कुछ हैं। मधुकर पांडे कार में रॉयल नाइट क्लब पहुँचा। शाम के सात बज रहे थे, दो ऑफिसर भी थे। अपनी कार उसने रॉयल नाइट क्लब से दूर ही रखी थी, क्योंकि आतंकवादी कभी कभार ग्रेनेड फेंकने लगते थे। रॉयल नाइट क्लब की सामने वाली सड़क सुनसान पड़ी थी। वाहनों का आना जाना वहाँ से बंद कर रखा था। पुलिस वाले और कमांडोज भी रॉयल नाइट क्लब से दूर दूर नज़र आ रहे थे। वहाँ दिलों को कंधा देने वाला सन्नाटा छाया हुआ था। मधुकर पांडे ने रॉयल नाइट क्लब की इमारत को देखा, तभी एक कमांडो उनके पास आ पहुँचा। क्या पोजीशन है जवान? मधुकर पांडे ने पूछा। दिन वाले हालात ही हैं सर, कमांडो ने कहा। भीतर से गोलियों की आवाज़ आई? नहीं सर, सब कुछ शांत है। क्लब की इमारत से दूर ही रहो। सर, हमें कुछ करने का मौका दीजिए, कमांडो अलर्ट स्वर में कह उठा। भीतर बंधक न होते तो मौका कब का मिल चुका होता। हमें मासूम बंधकों की ज़्यादा चिंता है। आतंकवादी कहीं जाने वाले नहीं, उनकी किस्मत में मौत लिखी जा चुकी है, मधुकर पांडे ने होंठ भींच कर कहा। मधुकर पांडे के साथ के दोनों अफसरों में से एक बोला, हमें कुछ करना चाहिए सर। कर तो रहे हैं, परंतु अभी हमारा करना किसी को इसलिए नज़र नहीं आ रहा कि एक्शन कहीं नहीं है। मैं समझा नहीं सर। ज़रूरत भी नहीं समझने की। वॉकी टॉकी दो। उसने फ़ौरन कमर में फंसा वॉकी टॉकी निकालकर मधुकर पांडे को दिया। मधुकर पांडे ने वॉकी टॉकी से रॉयल नाइट क्लब की छत पर मौजूद कमांडोज से बात की। क्या पोजीशन है जवान? मधुकर पांडे ने वॉकी टॉकी द्वारा गंभीर स्वर में पूछा। छत पर लोहे का मजबूत दरवाज़ा और भीतर से बंद है सर। हमने दरवाज़ा उड़ाने के लिए उस पर बारूद लगा दिया है और अब आपके इशारे की ज़रूरत है। हुक्म दीजिए सर। कमांडो की आवाज़ कानों में पड़ी। छत के हालात इसी पोजीशन में रखो, वक्त आने पर मैं अगला ऑर्डर दूंगा। यस सर। हमने भीतर की तरफ सीढ़ियों पर आहटें सुनी हैं। भीतर मौजूद आतंकवादी हमारे बारे में जानते हैं कि हम छत पर मौजूद हैं। भीतर की तरफ उन्होंने भी पोजीशन ले रखी है। कमांडो की आवाज़ वॉकी टॉकी से निकली। इस बात की चिंता मत करो, तुम चारों छत पर ही पोजीशन लिए रहो। यस सर। तुम चारों के पास खाने का सामान है? रात निकल जाएगी सर। सुबह हेलीकॉप्टर आएगा और खाने का सामान छत पर गिरा जाएगा। Yes sir. Madhukar Pandey ने वॉकी टॉकी ऑफ किया और ऑफिसर को थमा दिया। क्या आप कोई एक्शन लेने वाले हैं सर? ऑफिसर ने पूछा। नहीं। तो छत पर कमांडो? एक्शन लेने की तैयारी की जा रही है। सब कुछ इसी तरह चलने नहीं दे सकते। कभी भी कुछ करने का वक्त आ सकता है, मधुकर पांडे ने कठोर स्वर में कहा। हालात कभी भी खतरनाक हो सकते हैं। पाठकों, आज सात तारीख है। अभी हम इन्हीं आतंकवादियों और स्पेशल फोर्स के मधुकर पांडे के साथ रहेंगे, क्योंकि इसी सात तारीख को देवराज चौहान जैदी के साथ लाहौर से मियावी के मियांवाली के लिए चला है, जो कि आठ तारीख को मियांवाली पहुंचेंगे। तब तक हम इन्हीं लोगों के साथ रहेंगे। सर, खामोश खड़ा दूसरा ऑफिसर बोला, आतंकवादियों के सरकार से क्या बातचीत चल रही है? आतंकवादी तिहाड़ जेल से अपने चार साथी आतंकवादियों को छोड़ने के लिए कह रहे हैं। वो चारों खतरनाक हैं, उन्हें किसी कीमत पर नहीं छोड़ा जा सकता। यूं भी आतंकवादियों ने सौदेबाजी के हालात नहीं छोड़े। सैकड़ों लोगों की सैकड़ों लोगों की मौत के बाद सरकार किसी भी तरह का सौदा नहीं करेगी। बातचीत के बहाने हम अपनी तैयारी कर रहे हैं। इस वक्त का हम फ़ायदा उठा रहे हैं। यानी देर सवेर आप कुछ करेंगे? वो तो करना ही है। इस तरह तो बंधकों को खतरा पैदा हो जाएगा। वो बंधकों को मार सकते हैं। मधुकर पांडे के होंठ भिज गए। हमें कोई और रास्ता निकालना चाहिए।
कोई रास्ता नहीं है। हमें उन जगहों पर हमला करना ही होगा जहाँ पर आतंकवादियों ने कब्जा करके लोगों को बंधक बना रखा है। हमले के दौरान हम इस बात की पूरी कोशिश करेंगे कि बंधकों को कम से कम नुकसान पहुँचे, मधुकर पांडे ने बेचैनी भरे स्वर में कहा। तब हम एक साथ तीनों जगहों पर हमला करेंगे ताकि दूसरी जगह के हालात जानकर बंधकों को मारना शुरू न कर दें। तभी मधुकर पांडे के फ़ोन की बैलें बजने लगी। हेलो, मधुकर पांडे ने बात की। सर, टोनी सिंह की आवाज़ कानों में पड़ी। लाइब्रेरी हॉल की साइड में खुलने वाली एक खिड़की हमारे लिए बेहतर है। वो शीशे की खिड़की है, उस पर ग्रिल नहीं है। धुएँ वाले बम भीतर फेंक कर या बेहोशी वाले धुएँ के बम वहाँ से भीतर फेंक कर हम भी भीतर प्रवेश कर सकते हैं। उस खिड़की के अलावा लाइब्रेरी हॉल के बाथरूम वाले हिस्से को हम विस्फोट से उड़ाकर रास्ता बना सकते हैं। यही दो जगह मुझे बेहतर लगी हैं सर। कहाँ मोर्चा बांधा जाए? दोनों जगहों पर। मधुकर पांडे ने होठ भींचकर कहा, लाइब्रेरी हॉल पहली मंजिल पर है। ऐसे में मोर्चा कैसे संभालना है ये तुम सोचो। ये मत भूलना कि उनके पास मारक गने और ग्रेनेड है। मैं समझता हूँ सर, बाथरूम वाले हिस्से पर हम आसानी से पहली मंजिल पर जाकर बारूद लगा सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर विस्फोट करके बाथरूम को उड़ाकर रास्ता बना सकते हैं। ऐसा ही करो, वहाँ बारूद फिट कर दो, मधुकर पांडे ने होठ भींच कर कहा। और खिड़की वाले रास्ते का क्या करें? वो खिड़की पहली मंजिल पर खुले में टोनी सिंह की व्याकुल आवाज़ सुनाई दी। उस तरफ तुम्हें बहुत सावधानी का इस्तेमाल करना होगा। अगर उन्हें पता लग गया कि खिड़की के पास हम कुछ कर रहे हैं तो वो आसानी से खिड़की से गोलियां चलाकर मार देंगे। ये समस्या तो है ही, उनके पास बंधक भी हैं, वो गुस्से में उन्हें भी मार सकते हैं। इसलिए काम ऐसे ढंग से करो कि उनको कुछ किए जाने की हवा भी न लगे। एक या दो लोग ही ये काम करें, बाकी सब अपने कामों में रहें। लंबी सीढ़ी का इंतज़ाम करके चुपचाप उसे सीढ़ी के नीचे तक लगाओ, फिर खिड़की के नीचे की दीवार पर बारूद लगाओ। इस तरह की बारूद फटे तो खिड़की के परखच्चे उड़ जाएं, भीतर जाने का रास्ता मिल जाए। ये काम करते वक्त कोई आवाज़ नहीं, आहट नहीं होनी चाहिए। हमारे पास बहुत वक्त है। धीमी गति से काम करो, परंतु सावधानी से करो। ऐसा ही होगा सर। रात की अपेक्षा दिन में काम करो। रात को जरा सी आहट हुई तो उन्हें आसानी से सुनाई दे जाएगी, जबकि दिन के शोर में छोटी मोटी आहटें दब जाती हैं, मधुकर पांडे ने कहा। ठीक है सर, रात में मैं तैयारी कर लेता हूँ, सारा सामान इकट्ठा कर लेता हूँ। कल दिन में बारूद लगाने का काम करूँगा। लापरवाही मत करना, मैं अपना कोई जवान खोना नहीं चाहता। सब ठीक रहेगा सर। मधुकर पांडे ने विकासपुरी सिनेमा हॉल पर स्थित अपने ऑफिसर प्रमोद जेटली को फ़ोन किया। वहाँ क्या पोजीशन है जेटली? मधुकर पांडे ने पूछा। सब कुछ वैसा ही है सर। मैंने हॉल से बाहर निकलने वाले चार दरवाज़ों पर बारूद लगा दिया है और ज़रूरत पड़ने पर हम दस सेकंड में विस्फोट करके भीतर प्रवेश कर सकते हैं, उधर से प्रमोद जेटली ने कहा। लेकिन उस हॉल के पांच दरवाजे हैं। जी सर, पांचवा दरवाज़ा वो है जहाँ से भीतर प्रवेश किया जा सकता है। मैंने उस दरवाजे पर बारूद नहीं लगाया क्योंकि कभी भी आतंकवादी खाना वगैरह लेने के लिए वो दरवाज़ा खोलेंगे तो उन्हें हमारा इंतज़ाम दिख सकता है। ठीक है, हमारे कमांडोज तैयार हैं? पूरी तरह सर। हमला कब करना है? अभी नहीं, लेकिन कमांडोज हर वक्त तैयार रहें। जो थक हैं जो थक जाएँ उसे पीछे करके दूसरे कमांडोज को आगे कर दो। हम जब भी एक्शन में आए तो हमारे कमांडोज चाक चौबंद होने चाहिए। मधुकर पांडे ने आदेश भरे स्वर में कहा, ऐसा ही होगा सर। उन्होंने खाना लिया? यस सर, दो घंटे पहले ही लिया था। नज़र रखो, सतर्क रहो, यह हमारे इम्तिहान का वक्त है। हमें साबित करना है कि हमसे बढ़कर कोई नहीं। यस सर। मधुकर पांडे ने फ़ोन बंद किया, चेहरे पर कठोरता छाई हुई थी। आपने तो पूरी तैयारी कर रखी है, पास खड़ा अफसर कह उठा। मधुकर पांडे खामोश रहा। ऐसी स्थिति में तो हम कभी भी उन पर हमला कर सकते हैं, दूसरे ऑफिसर ने कहा। अभी हमला करने में नुकसान है। हमला करने से पहले उन्हें थकाना है। वो थक जाएँगे, हताश होना शुरू हो जाएँगे, तब हम हमला करेंगे। ऐसा कैसे होगा? हमें कैसे पता चलेगा कि भारत सरकार का नुमाइंदा खुराना उन सब आतंकवादियों के संपर्क में है। खुराना उनसे बातें करता है और वक्त खपाता है। जब वो थकने लगेंगे तो खुराना में बता देगा, परंतु अभी कम से कम इस काम में दो दिन लगेंगे, मधुकर पांडे बोला। तब तक हम अपनी तैयारी कर लेंगे। मुझे सिर्फ बंधकों की चिंता है, वरना अब तक तो आतंकवादियों का काम हो गया। मधुकर पांडे का मोबाइल बज उठा। हेलो, मधुकर पांडे ने बात की। पांडे साहब, खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। मैं रात नौ बजे आतंकवादियों से बात करने वाला हूँ। अगर आपके पास कोई खास प्लान हो तो बता दीजिए, मुझे बात करने में आसानी हो जाएगी। मैंने अब उन्हें फ़ोन करके बताना है कि हमारी सरकार ने उनकी मांगों के जवाब में क्या कहा। ये बातचीत इस मामले का अहम मोड़ होगा, मधुकर पांडे गंभीर स्वर में बोला। वो कैसे? खुराना साहब, हमें कुछ करने से पहले भीतर के हालात से भी वाकिफ़ होना है। मतलब कि किस प्रकार उन्होंने वहाँ बंधकों को रखा हुआ है, उनकी अपनी पोजीशन क्या है, उनके पास कैसी गनें हैं, ये सब जानना हमारे लिए ज़रूरी है। और ये बातें हम तभी जान सकते हैं जबकि हमें भीतर जाने का मौका मिले। भीतर जाने का मौका? ये आप क्या कह रहे हैं? वो किसी को पास भी नहीं फटकने देंगे। अगर उन्हें अपने चारों साथी जेल से निकालने हैं तो वो हमारी बात ज़रूर मानेंगे, मधुकर पांडे ने दांत भींच कर कहा। मैं कुछ समझा नहीं। सुनो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम कैसे बात करोगे। इसके साथ ही मधुकर पांडे खुराना को बताने लगा। रात साढ़े नौ बजे, रॉयल नाइट क्लब, दल नंबर एक। सुबह का बचा खाना ही था जो कि भूख लगने पर बंधक खा रहे थे। अब वो खाना भी समाप्त होने वाला था। खामोशी छाई हुई थी। वे चारों अब कुछ थके से नजर आने लगे थे। मैं आराम कर रहा हूँ, शाहिद ने कहा। ऊपर सीढ़ियों पर खान है, उसे भी आराम देना है, अदनान ने कहा। मैं दो घंटे आराम कर लूँ, उसके बाद उसकी जगह ले लूँगा, शाहिद ने कहा। नवाब ने हंसकर कहा, मुझे आराम की ज़रूरत नहीं, नशा मिलता रहना चाहिए मुझे। और वो तेरे पास है? बहुत है, पूरे एक महीने का सामान साथ है। वापस पाकिस्तान जाकर भी ये ड्रग्स चलती रहेंगी। पाकिस्तान जा सकोगे वापस? अदनान ने गंभीर स्वर में नवाब से कहा। क्यों नहीं, हम सब ये काम करके पाकिस्तान चले जाएंगे, नवाब ने विश्वास के साथ कहा। आसान नहीं है ये। अली और लीडर ने हमारी वापसी के इंतज़ाम कर रखे हैं। तेरे को ये नहीं लगता क्या? पता नहीं, अदनान गंभीर था। मुझे आराम करने दो यार, शाहिद फर्श पर लेटते बोला। हम ज़रूर वापस पाकिस्तान पहुंच जाएंगे। अदनान गन थामे बंधकों के बीच टहलता बोला। जिसे खाना खाना है खा लो, थोड़ा सा ही बचा है। ये सुनकर तीन चार लोग उठे और खाने के बर्तनों के पास जा पहुंचे।
जगमोहन सोहन लाल के साथ ही फर्श पर लेटा था। मौका मिलने पर सोहन लाल ने धीमे स्वर में कहा, हमें कुछ करना चाहिए। तेरे पास रिवॉल्वर है? कुछ करने की सोचना भी मत। रिवॉल्वर से एक एक करके गोली निकलती है और ज़रूरी नहीं कि वो घातक जगह पर लगे। जान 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 ही है। इनके पास गने हैं, ये पागल हैं। जान हथेली पर रखें, जरा सी गड़बड़ होने पर ये घबरा कर सब लोगों पर अपनी गनों के मुंह खोल देंगे। तो हम कुछ नहीं कर सकते। मैं रिस्क नहीं ले सकता, क्योंकि ये बहुत लोगों की ज़िंदगी का सवाल है, जगमोहन ने गंभीर स्वर में कहा। सोहन लाल गहरी सांस लेकर रह गया। नवाब गन थामे वहाँ पड़ी एक टेबल पर जा बैठा और अदनान से बोला, तूने बताया कि नौ बजे तेरे को फ़ोन आएगा, अब तो वक्त नौ से ऊपर हो गया। नौ चालीस हुए हैं। अदनान ने दीवार पर लगी वॉल क्लॉक पर नज़र डाली। फ़ोन आया क्यों नहीं? मैं क्या जानूँ? कहीं भारत सरकार गड़बड़ तो नहीं कर रही? हमारी मांग पूरी करने का उसका इरादा ही ना हो। हमारी मांग मानी जाएगी, अदनान ने दृढ़ स्वर में कहा। शायद ना मानी जाए। भारत सरकार को बंधक जिंदा वापस चाहिए, अदनान ने खूंखार लहजे में कहा। अट्ठासी लोग हैं हमारे पास, बाकी दलों के लोगों को भी मिलाया जाए तो ढाई सौ के करीब बनते हैं बंधक। चारों लोगों की खातिर भारत सरकार इतने लोगों की मौत नहीं चाहेगी। ये हमारे लिए मुसीबत का वक्त है, नवाब ने कहा। हमारे लिए नहीं, हिंदुस्तान के लिए मुसीबत का वक्त है, अदनान ने दांत भींच कर कहा। तभी सैटेलाइट फ़ोन बजने लगा। चिड़िया के चहकने की आवाज़ वहाँ गूंजने लगी। फ़ोन टेबल पर नवाब के पास था। तुम बात मत करना, अदनान तेज़ी से आगे आता बोला। खुराना कुत्ता इंसान है, उससे मैं ही बात करूँगा। नवाब ने कुछ नहीं कहा और गन थामे टेबल से उतरकर बंदूकों के पास चक्कर लगाने लगा। अदनान ने सैटेलाइट फ़ोन उठाकर बात की। दूसरी तरफ पाकिस्तान से अली था। हिंदुस्तान में बहुत देर से खामोशी है अदनान, अली की आवाज़ कानों में पड़ी। अब तो टीवी के खबरी चैनल भी पुरानी खबरें दे देकर थक चुके हैं। तुम लोग कुछ कर क्यों नहीं रहे? भारत सरकार ने, भारत सरकार से हमारी बात चल रही है जनाब। क्या कहती है भारत की सरकार, हाँ या ना? जनाब उनका फ़ोन आने का वक्त हो चुका है। मैंने तो सोचा ये उनका ही फ़ोन होगा। याद रखना, हमें हर हाल में अपने साथी चाहिए। ऐसा ही होगा जनाब। हिंदुस्तान वाले कुछ भी कहें, तुमने अपनी बात पर अड़े रहना है। ज़रूरत पड़े तो पाँच दस ताज़ी लाशें बाहर फेंक देना। दिल्ली में तहलका मचा दो। इस तरह की पाकिस्तान का नाम सुनकर दिल्ली वाले कांपें। यही हम कर रहे हैं जनाब। ये शांति, ये खामोशी मुझे अच्छी नहीं लग रही। अली की आवाज़ में खूंखारता के भाव थे। हुक्म दें जनाब, अभी दस बीस को मारकर बाहर फेंक कर हलचल पैदा कर दूँ? रुको अभी, बातचीत के बीच लाशें नहीं बिछाई जाती। जब काम पूरा हो जाए तब सबको ख़त्म करना है। ऐसा कर दिया जाएगा, अदनान दांत भींच कर बोला। पाकिस्तान के जवानों, पाकिस्तान को तुम सब पर नाज है। तुम लोगों ने अली को खुश कर दिया। मैं और भी खुश हो जाऊंगा जब भारत सरकार हमारे चारों लोगों को तिहाड़ जेल से निकालकर सीमा पार करा देगी। उसके बाद हमारा क्या होगा जनाब? लीडर ने सब इंतज़ाम कर रखा है तुम लोगों को पाकिस्तान पहुंचाने का। उसे तो बस इंतज़ार है कि इधर तुम लोग काम पूरा करो और उधर वो तुम्हें पाकिस्तान पहुंचा दे। लीडर भी कमाल का है, हर काम चुटकियों में कर देता है। वो तो कब से बेसब्र हुआ बैठा है तुम लोगों को वापस पाकिस्तान पहुंचाने के लिए।
हम अपना काम जल्दी ख़त्म कर देंगे। शाबाश। मुझे तो कई बार ऐसा लगता है कि तुम लोग काम पूरा करके वापस पाकिस्तान आ पहुँचे हो। अली को खुश कर दो, ये काम निपटा कर। पाकिस्तान हमेशा तुम्हारा एहसानमंद रहेगा। वापस आने के बाद तुम लोगों को शानदार ज़िंदगी मिलेगी, इज़्ज़त मिलेगी, ओहदा मिलेगा, सब कुछ मिलेगा जो तुमने सोचा भी नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Sabse Bada Hamla के अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।